Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं निशु। आज हम लोग जानेंगे Hindi vyakaran से क्रिया को। क्रिया किसे कहते हैं, क्रिया के भेद, प्रकार और परिभाषा और इसके उदाहरण। तो आओ फिर शुरू करते हैं। क्रिया जिन शब्दों से किसी कार्य का होना या करना समझा जाए उसे क्रिया कहते हैं। जैसे खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, चलना, दौड़ना, बोलना इत्यादि। जितना भी काम होता है, जितना भी हम लोग काम करते हैं, वो सारे क्रिया के अंदर आते हैं। जैसे हिंदी में क्रिया के रूप लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार बदलते रहते हैं। जैसे लिंग में लिखता है तो स्त्रीलिंग में लिखती है। वचन एक वचन में दौड़ता है तो बहुवचन में दौड़ते हैं। इसी तरह से बदलते रहते हैं। आगे हम लोग जानेंगे क्रिया के भेद या प्रकार। क्रिया के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया और दूसरा सकर्मक क्रिया। आगे हम लोग जानेंगे इसके परिभाषा को। तो सबसे पहले अकर्मक क्रिया को जान लेते हैं। तो जिन क्रियाओं के कार्य का फल कर्ता पर पड़ता है उसे हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे विद्यार्थी पढ़ता है, इस वाक्य में पढ़ना क्रिया का फल विद्यार्थी कर्ता पर पड़ता है, अतः इस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। जैसे कि मैं वीडियो बना रही हूँ तो इसका फल मेरे ऊपर पड़ रहा है, तो ये है अकर्मक क्रिया। आगे हम लोग जानेंगे सकर्मक क्रिया के बारे में। तो इसकी परिभाषा है, जिन क्रियाओं के कार्य का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता है उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे अध्यापक ने लड़के को पीटा, इस वाक्य में अध्यापक कर्ता द्वारा पीटने का कार्य का फल लड़के कर्म पर पड़ता है, अतः इस वाक्य में सकर्मक क्रिया है। जैसे कि मैं वीडियो आप लोगों के लिए बना रही हूँ तो इस कार्य का फल आपके ऊपर पड़ रहा है, तो ये है सकर्मक क्रिया। तो आज हम लोग जाने क्रिया किसे कहते हैं, इसके भेद, प्रकार और परिभाषा। I hope ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा हो, तो इसे लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.